गुड मॉर्निंग बेटा, कैसे हैं आप? तो शुरू करते हैं आज की क्लास 29 जुलाई 2020 की worksheet के साथ। ये सिक्स टू एट्थ की worksheet है। सबसे पहले ऊपर आप लिखेंगे अपना नाम और अपनी क्लास टीचर का नाम। English medium में worksheet शुरू करते हैं। तो worksheet कहती है, while cleaning her cloth almirah, Saroj aunty explained to Renu that our clothes are made from fabrics, fabrics are made up of fibres. These fibers are either natural, which can be obtained from plants and animals, or synthetic, which can be manufactured in factories through artificial sources like chemicals. तो सरोज आंटी अपनी अलमारी साफ कर रही थी और वहाँ से खूब सारे कपड़े निकले। तो वो कपड़ों के बारे में रेनू को समझाती हैं कि ये कपड़े जो है ये धागों से या रेशों से बने हैं। ये जो धागे हैं वो दो तरीके के होते हैं, नेचुरल जो हमें नेचर से मिलते हैं, हमारे पेड़ पौधों से या जानवरों से मिलते हैं, और सिंथेटिक। सिंथेटिक मतलब जिनको हम फैक्ट्री में बनाते हैं केमिकल से और आर्टिफिशियल चीज़ों से। तो अब आपका क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन कहता है fill in the blanks by choosing the correct fibre coming out of the magic box and using the hints given below. तो यहाँ पे आपको छह फाइबर्स का नाम है, jute, wool, nylon, cotton, plastic और सिल्क, और इनको हमें फिल इन द ब्लैंक्स में भरना है। तो देखिए आपके सामने फिल इन द ब्लैंक्स हैं। My mother wears this beautiful dash sari, और छोटा सा डायग्राम दे रखा है, उसमें सिल्क बना रखा है। तो ये साड़ी किस चीज़ की होगी? ये हो जाएगी सिल्क साड़ी। तो फर्स्ट का आंसर हो गया आपका सिल्क। तो my mother wear this beautiful silk sari only on special occasion, कि सिर्फ स्पेशल ओकेजन पे ही सिल्क साड़ी पहनी जाती है। This is my grandmother shawl which is made from, अब शॉल किस चीज़ की बनती है? शॉल बनती है ऊन की, और ऊन को English में कहते हैं वूल। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका वूल। थर्ड है आपका, फिर उसके आगे on this mat I usually sit and study, it is made up of, और डायग्राम में देखो तो एक बॉल दिख रही है आपको, उसे कहते हैं कॉटन बॉल। तो ये मैट किस चीज़ का बना होगा? कॉटन का। वेरी गुड, तो आपका आ गया कॉटन। आगे बढ़ते हैं। तो अब है आपका my father brings vegetables from the market in this bag which is made of, अब जो बैग होते हैं यूजुअली वो बने होते हैं जूट के, क्योंकि जूट बहुत स्ट्रांग होता है। उसके बाद my socks and these ropes are made from dash, तो सोप्स और रोप्स किस चीज़ की बनी होंगी? नायलॉन की, क्योंकि नायलॉन बहुत पक्का होता है। Whereas this chair and these water bottles are made up of, अब हम सब जानते हैं कि चेयर किसकी बनी होती है, चेयर तो प्लास्टिक की बनी होती है, तो इसमें आ जाएगा प्लास्टिक।
आगे बढ़ते हैं आपकी worksheet में। अगर आप नोट डाउन करना चाहो तो स्क्रीन को पॉज करके अपने सारे fill in the blanks note down कर लीजिए। चलिए, आपने नोट डाउन कर लिए होंगे तो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है question number two, identify who I am, मतलब आइडेंटिफाई करो मैं कौन हूं। पहला है wool is obtained from my hairs, मतलब मेरे बालों से ऊन मिलता है। तो ऊन किसके बालों से मिलता है? भेड़ के बालों से। और भेड़ को English में क्या कहते हैं? शीप। तो आपका आंसर हो गया शीप। नेक्स्ट है I am smooth, soft and shiny, fabrics made from me are costly. तो स्मूथ है, सॉफ्ट है, शाइनी है और महंगा है, तो ये तो रेशम होगा, यानी कि सिल्क। फिर सी देखते हैं, I am manufactured from chemicals in factories, I am harmful for the environment but useful to the humans. तो वो कहता है मुझे फैक्ट्री में बनाया है, इन्वायरमेंट के लिए अच्छा नहीं हूँ लेकिन ह्यूमंस के बड़े काम आता हूँ। तो कौन सी चीज़ है जो ह्यूमंस के काम आती है? तो ये आपका हो गया प्लास्टिक। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है make a list of five useful items each made from wool and cotton fibres. तो वूल से क्या क्या बनता है? वूल से बनता है शॉल, स्वेटर, मफलर, कैप और ग्लव्स जो आप सर्दियों में पहनते हैं। और कॉटन से क्या बनती है? Shirt, trouser, frock, T shirt और साड़ी जो कि आप गर्मियों में पहनते हैं। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, draw any three harmful plastic items which we should not use in our daily life, मतलब हमें जिनको यूज नहीं करना चाहिए। तो देखिए, पहला है चेयर, प्लास्टिक की चेयर्स को यूज नहीं करना चाहिए। बॉटल्स, प्लास्टिक की बॉटल्स और प्लास्टिक के बर्तन, इनको हमें यूज नहीं करना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपकी आज की worksheet है। आपसे कल फिर मिलेंगे एक दूसरी worksheet के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे सेफ।